आज मेरे सभी सब्सक्राइबर ये सोच रहे होंगे कि संगीता दीदी ने ये कौन सा video बनाया। तो मैं बताना चाहती हूँ, कुछ गार्डनिंग की बहनें जो मेरे साथ जुड़ गई हैं उनके लिए मैं बना रही हूँ। तो हम, मैं आपको बताती हूँ कि nutrition, ये सर्दी के दिनों में अपने पौधे में क्या nutrition दिया जाए। देखिए ये सेम का पौधा है, इसमें कितने सारे फूल और फली भी लगे हैं, पर बहुत कम फूल आ रहे हैं। तो इसके लिए हमें क्या nutrition देना ताकि दस टेन डेज़ के अंदर अंदर हमारा ये पौधा फलों से भर जाए। वैसे ही आपको मैं दिखाती हूँ, मेरे पास tamater के पौधे हैं, ये चेरी tamater है और फूल इतने ज़्यादा है कि मैं आपको बता नहीं सकती। और देखिए फली बहुत कम है, कहीं दो चार छः ऐसे ही फली है। तो मैं आपको वो nutrition बताऊंगी जिसको देने के बाद दस टेन डेज़ में ये भी चेरी tamater से पौधे पूरे भर जाएंगे। तो मैं आपको बताती हूँ कि इसके लिए मुझे, हमें क्या-क्या nutrition चाहिए और परफेक्ट। अगर आप लोगों को ये video बढ़िया लगे तो आप कमेंट में बताएंगे, मैं आपको आगे भी ऐसी video, informative video बना के ज़रूर दिखाऊंगी। तो ये मेरा दो साल का बैगन का पौधा है, इसे मैंने रिपोर्ट किया था। तो देखिए इसमें छोटे-छोटे बैगन भी आ गए और ये पौधा फिर से इसमें फल आने लगे। आज मैं इसमें भी वो nutrition दूंगी, हर पौधे में दूंगी और टेन डेज़ के बाद मैं आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी। ये करेला है, इसमें भी छोटे-छोटे करेले आ रहे हैं, पर फूल बहुत ज़्यादा है, पर फली इस लायक नहीं है। तो मैं टेन डेज़ के बाद अपडेट दिखाऊंगी कि सारे पौधे किस किस प्रकार फलों से भर जाएंगे। तो और अब मैं आपको दिखाऊंगी कि क्या-क्या हमने इसमें nutrition बताया। ये देखिए मैंने मेरे संतरा का है, ये हल्दी हमने मई पंद्रह मई के बाद लगाया था और बस हाफ इंच के चार टुकड़े के हल्दी से हमने लग बनाया और इतने बहुत ज़्यादा। तो इसके लिए हमने क्या किया, देखिए हमने पहले varmi compost लिया, लगभग ये 5 kg से ज़्यादा varmi composed है और इसमें हमने जो सामग्री डाला मिलाया है वो मैं आपको लिख के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बता भी दूंगी और अभी भी मैं बता देती हूँ। इसमें हमने ऑर्गेनिक NPK डाला, तो लगभग 5 kg से ज़्यादा है। तो इसमें हमने पाँच टेबल चम्मच लगभग NPK, organic NPK वो मिलाया है और इसमें हमने लगभग 100 ग्राम सरसों की खली डाला और इन सारे सामग्रियों को और साथ में fungicide, तो आप सब गार्डनर को पता है कि थोड़ा fungicide डालना पड़ता है। तो देखिए ये सबसे पहले मैं tamater के पौधे में दिखाती हूँ, जिसके नीचे के सारे पत्ते हमने तोड़ दिए और इसमें लगभग दो मुट्ठी हमने ये